हलो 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 गुड मॉर्णिंग और सबसे पहले आप सभी को नौ वर्स की बहुत-बहुत सुबकामनाएं हो हैपी निवर आप सभी को खुब तरक्की करें दोहजार चौविस में आप लोग जैसे मार्केट दोहजार तेईस में मैड बूल था इस वार आप लोगों के पॉट्फोलियो मैड बूल हो जाए आप खूब आगे बढ़ें टेडिंग करें इंवेस्टिंग करें सब में आगे जाए आज का दिन से बेहतर दिन क्या होगा जब साल का पहला दिन है और आप लोगों से मुलाकात करने का उसर मिल रहा है तो चली सुरू करते हैं आज सबसे अच्छी बात हमारे लिए हुई कि कल हमने टेलिग्राम के माध्यम से एक वोटिंग करवाई कि भाई बताओ कि कितने लोग हो जो बास्केट के थूरू अपने आपको प्रॉफिटेबल बना चुके मुझे लगा था कि यह आखरा काफी कम होगा और जब मैंने वोटिंग को देखा तो मैं खुद सर्प्राइज हो गया कि लगभग चार हजार से ज़्यादा लोग ने यह मार्क किया कि हां सर मैं प्रॉफिटेबल हूँ मेरी प्रॉफिट की रेशियो कम ज़्यादा होगी ज इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने इतनी मेहनत की और आपने आपको इस काविल बनाया कि आज आप अपने आपको कर सकते हो कि हां मैं आप बाजार से पैसा बना सकता है और जो लोग भी बना रहे हो आज कमेंट सेक्शन में ढालिए कि हां सर मैं बास करूं क्योंकि अभीत आपने कैस्ट बास्केट सीखा है इसके और रूप को बताऊएं उसके लावा किस प्रकार हम option की souvent बास्केट में जाते हैं future की बास्केट में जाते हैं उसके भी चरचा करेंगे लेकिन सबसे जो based basket होती है वो case basket होती है इस बात का हमेशा ध्यान रखिए जिसमें mind का ज़्यादा यूज नहीं करना पड़ता है relax होकर बस बैठने की habit होनी चाहिए, chart को देखने आनी चाहिए, थोड़ा सा basic उसके अलावा ज़्यादा चीज़ों की जरूरत नहीं होती है और पैसा अपना काम करना सुरू कर देता है जो आप लोगों के साथ किया है, मैंने ये भी देखा कि आप में से बहुत से ऐसे लोग थे, कि जो परिशान थे बाजार में, और जब उन्होंने basket करना सुरू किया, और साथ से आठ महीने में एक बहुत बड़ी चेंजे जाए और वो आपने आपको आज बता सकते हैं कि हाँ सर मैं प्रॉफिटेवल हूँ ये बहुत बड़ी बात है कि बाजार में कुछ ऐसी चीजे हैं जो सच में काम करता है आप लोगों में से जो भी कोई लोग बजार में संघर्ज कर रहे हैं परिसान हैं एक बार बास्केट को एडॉप्ट करने की कोशिस किजिए चाहे आप जिस सेगमेंट में करते हूँ मैं ये नहीं कहता हूँ कि सिर्फ कैस में जाओ चुकि आपकी हुआ है एर दोहजार पचीस आते आते आप अपने आपको प्रोफिटेवल बना लोगे और प्रोफिटेवल बनाकर इस बाजार 음악 से पैसा कमाना आरंब कर दोगे आप बाजार से डरो गे नहीं आपको बाजार में लगेगा कि मेरा बिजनेस है और मैं इसे पैसा इजली कमा सकते हूं इस लेवल तक अपने आपको सीखना है तो दो हजार चौविस में अपने आपको सीखने में डालना है अपने आपको प्रॉफिटेवल बना है और सीम्पल सा रास्ता मैं आप लोगों को बता रहा हूं बास्केट करो आप चाहो तो BTST basket कर लो, आप चाहो तो intra day basket कर लो, आप चाहो तो conditional कर लो, आप चाहो तो swing कर लो, आप की जो भी सरधा हो, जो भी इच्छा हो करो, लेकिन basket के थोगा, मतलब 2024 का एक theme रखो कि basket ही basket हो, अगर वो आप करते हो तो आपका risk को manage करता है, वो diversify करता है, एक profit में रहे तो कुल मिला के आप कहीं ने कहीं profit की और बढ़ते हो, क्योंकि गिरने की एक सीमा होती है, बढ़ने की कोई सीमा नहीं होती है, आकास की कोई सीमा थोरे नहीं है, आप गिरों के तसीज़ा जमीन प्याग, जमीन से ज्यादा नीचे नहीं जा सकते हो, तो ऐसे ही market में ये stock का है, कि 100 रुपे का आपने stock लिया है, तो गिर के कहा चला जाएगा, ज्यादा से ज्यादा zero हो जाएगा, यही होगा ना, लेकिन अगर 100 का stock है, तो कितना उपर जाएगा, 200, 500, 1000, 2000, 10,000, कुछ भी जा सकता है, company जैसा perform करे, तो यही कारण है, कि जो आप basket में जाते हो, तो गि कुछ से रूप है, आप कोई भी रूप को तै कर लोगे, आप ऐसा बनाओगे, तो अभी जो भी आप संघर्स कर रहे हो बाजार में, इसको कीजिए, उसके बात समझ ये, कि आनी वाला जो भविस्य है, ओ इंडिया का है, मैं आज से नहीं, पिछले दो वर्सों से बता रहा हुए बात को, दो वर्सों से कह रहा हूँ कि आपको जहां भी इंवेस्टमेट करने का मौका मिले, जब जब मार्गेट कहीं डाउन मिले, वहां पर इंवेस्ट करने का प्रयास कीजिए, खुरा लंबा सोचिए, आपका पैसा बनेगा, अब लंबा सोचिए, तो बहुत लो को आप ले सकते हो, simply, दस सेक्टर को आपने कर लिया, टॉप थी में से कोई भी आपको अच्छा लगता है, A, B, C, D, Z, कोई भी आपने एक ले लिया, तो दस आपके ऐसा ही हो जाने है, और आराम से उसमें आगे बन सकते हैं, आप देखोगे कि आपने चेंज आ रहे हैं, पहला रूल है, कि आपको कुछ नहीं आता है, तो सेक्टर के लीडर को देखेंगे, लेकिन जैसे आपकी नॉलेज बढ़ती जाती है, और आपको सच में अगर वेल्थ क्रियेट करना है, या बाजार में आप चाहते हैं, कि मेरी जो नॉलेज है, उस नॉलेज का पे आप जो बिलकुल नॉन है, और आप में सोचते हो कि मल्टी वैगर रिटर्न हमें मिल जाए, तो मैं आपको बता देता हूँ कि मल्टी वैगर के माथे पे लिखा नहीं होता है, मल्टी वैगर को राइड करने के लिए जो कलेजा चाहिए हो बाजार में नहीं बिखता है, अगर ये स्टॉक मल्टी वैगर बनना भी होगा तो आप होल्ड नहीं कर पाओ, तो मल्टी वैगर बनाने का तरीका क्या है कि पहले तो नौर अन्नोन के बीच के स्टॉक की तलास करनी है, उसके बाद उसमें नियम रखना है कि भाई डब डबल हुआ तो 50% निकले, बाकी को जी अगर आज टाइटन खरीदेते या कोई भी आज खरीदे तो क्या उसे मल्टी वैगर रिटर्न उस परकार की मिल सकती है, तो सायद मोशली अंसर होगा सर नहीं, लेकिन जब उन्होंने खरीदा होगा, दुनिया उसको उतनी नहीं जानती, दुनिया उतना फेत नहीं अगर बड़ा पैसा बनाए है, उनकी दो हैविट रही है, यह चीज आप याद रखीगा, पहली हैविट, वो स्टॉक को लंबे समय तक रख लेते हैं, लेने के बाद उसकी बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं, ना कि प्राइज में, इन्वेस्टर हमेशा बिजनेस में इन उस समय पकरो, जब लोग उसके बारे में ज़्यादा नहीं जामते हैं, लोगों को उसके ज़्यादा फेथ नहीं है, मतलब इनिशियल स्टेज में पकरो, तो वो बहुत बड़ा पैसा बनाते हैं, यह दो नियम हैं, तो पहला नियम तो आप सब को बताई जाती है, हर जगा बुक्स में, पढ़लो अच्छे-चे, सोसल मेडिया पे चले जाओ, बुक्स में, हर जगा मिलेंगी पहला नियम, लॉंग टर्म, लॉंग टर्म ठीक है, लेकिन क्या इतना ही काफी है, हमें जो सपने दिखाए जाते हैं, कि कोल इंडिया में उनिस स्वस्ती में 20,000 का इंव नहीं, वो ऐसा नहीं था, एक कहावत है कि हर बेटा एक दिन बाप बनता है, और हर बाप एक दिन बेटा होता है, वो ऐसा ही हर लार्ज कैप एक स्मॉल कैप होता है, और हर स्मॉल कैप में से जो बेहतर कर लेगा, वो लार्ज कैप बनेगा, हर स्मॉल कैप लार्ज कैप नह सकता है तो आपको वैसे स्टॉक की तलास करनी है जो नूर और अन्नून के बीच में वैल्द अगर क्रियेट करनी है तो उनको लेकर आप लंबे समय तक अगर रखते हैं पांच साल दस साल तो आप देखेंगे कि बहुत वह वह वैल्द क्रियेट हो मैं अपने बारें बता दू कि मैं एक स्मॉल केप का इन्वेस्टर हूं मैं एसे मी इन्वेस्टर हूं मैं एक अच्छा रिटर्ण दिया अब आप यूं समझ लो कि अगर आप मुझे जानते हैं तो मैं 2020 से किसकी बात कर लो वहां से लेकर आज तक जितने भी हम चार्ट डिसकस करते हैं सेर करते हैं उसमें से लगवाग 90 परसेंट ऐसे स्टॉक होंगे जो आज की तारिक में मल्टी आप चेक कर सकते हैं या कुछ से पूछें और वो सब ऐसे स्टॉक जो की बिल्कुल नहीं कुछ लोग उसका नाम भी न जाने क्योंकि मेरी जो फेथ है मेरी जो नौलेज उन पर है और मुझे उसको लेने में कोई दिक्कर नहीं होती है तो यह मेरा है तो आप लोग भी उस सब चीजों को भी सीखना है तब जाकर आप देखोगी कि पैसा बजार धीरे देरे आपको देना शुरू कर दिया बड़ा पैसा बनाना शुरू कर दिये अब आप लोग में से कुछ लोग कहते हैं कि सर स्टॉक तो मैं बता दूं अगर मैं कोई स्टॉक लेता हूं तो मैं क चार्ट वगरा सेर कर लेता हूं मैं चार्ट सेर करने में यह चीजे मेरे साथ हैं क्योंकि मुझे लगता है कि मैंने लिया है तो मेरी फेथ है तो 30-40 दिन के बाद आप डिसकस करते हो तो चलो कोई बात नहीं देख लो तो मैं इनिस टॉक को लेता हूं जिसको लोग जामते हैं कुछ लोग नहीं जामते हैं आप जाकर देखें ऐसे ही एक स्टॉक था चोटी से स्टॉक के में बात कर रहा हूं सॉला सत्रुपे के स्टॉक थी एग्रोफोस करके साइदे 2021 की बात है चार्ट मुझे अच्छा लगा था अगरोफोस की और मुझे लगा कि कुछ काम करेगा और तो मैंने डिसकस किया और उसके बाद बहुत लोग में कमेंट आएक सारे चोटे स्टॉक हैं आप चोटे इस डाउक देदी मैं या तोरे नहीं तुम्हारे पास ले लिया या तुम समय तो छोटे लग रहे थे अब अच्छे लगने लगे टिकनिकल भी ठीक लगने लगा तो आपको थोड़ा सा उसी प्रकाप पहुत सी चीजे हैं आप जाकर चेक करेंगे तो तो 2024 में मैं यही कहूंगा अगर आप मुझे फॉलो करते हैं जानते हैं हमारे मित्र हैं भाई हैं हैं अब दोस्त हैं फॉलोर हैं तो आप सीखिए खूब सीखिए बाजार एक पैसे का समंदर है मैं आपको इतना बताओं आप पैसे का समंदर है बट उस समंदर से पैसा निकालने के लिए जो बाल्टी और उसका रसी चाहिए ना ओ नौलेज और आपको लेना परेगा और नौलेज आप सोचल मीडिया पर भड़े पढ़े हैं वहां से पढ़ो बुक्स में पढ़ो लेकिन उस सबसे इंपॉर्टेंट है प्रेक्कल नौलेज आपको चाहिए ऐसी नौलेज चाहिए जो लॉस खाके सीखी गई अगर वो चीजें आप एडॉप्ट करना सुरू कर देते हो तो बजार एक दिन आपको बहुत कुछ देने पर आजाएगी आपकी छंताओं से आपको कहीं ज़्यादा देगा आपकी सोच से कहीं ज़्यादा देगा मैंने पहले भी कहा है कि बाजार सपने बनाती है सपने छीन भी लेती डिसीजन आपको करना है क्या हम यहां सपना बनाने आए हैं या देने आए हैं मेरे पास सर ऐसे से मेल आते हैं कुछ लोगों के जो पचास लाग साट लाग के भी लॉस किये हुए हैं और हमसे कहते हैं स आगर करोते तो यह तो मैंने बताया कि अगर आप पॉ्ट्फोलिव बनाते हो तो पॉट्फोलिओ में डाइवर्सिफिकेशन अच्छी बात है बट ओर डाइवर्सिफिकेशन करते हो तो बुरी बात है इसका मतलब क्या है कि आपके एक स्टॉक में आपकी पोजिशन पांच परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अगर आपके बहुत ज़्यादा उसे स्टॉक पे फेट है तो दस परसेंट तक अपनी पोजिशन कर लो लेकिन प्रयास करको उसको फिर से आने वाले वक्त में जब वो हो तो पांच परसेंट तक लाके रखें क्या है कि अगर आप उससे ज़्यादा रखते हो ना तो तकलीफ आईगी मतलब कि किसी का एक करोड का पॉर्फोलियो है तो बीस से स्टॉक से ज़्यादा होने ही नहीं चाहिए और आपको काफी एक्सपर्टीज हो गई है बाजार में तो दस तक ले आए दस परसेंट तक से लेज़े मतलब पांच से दस इतना ही में भूमना है कुछ लोगों को मैं देखता हूं कि के के स्टॉक में चालीस परस लेकिन सहब गिरेगा तो ऐसा पेंदेगा कि आपको लगेगा कि लाइफ में कुछ गेंद नहीं किया तो इस चीज को समझ यह हमेशा बुरे वक्त के बारे में सोचना इस बाजार में बाजार में आप आए होना तो यहां पर प्रतेक व्यक्ति एक दूसरे का पैसा छिलने क प्रियास कर रहा है अपने नौलेच के द्वारा अपने पैसे के द्वारार अपने सिस्टन के द्वारा करते हैं कमकर.. यह आपको यह तो समझना होगा हैma आप अगर यह impact אות सर्श Прəndzt कर दोगे इस बात कर लेंए इस बात का हमेशा ध्यान रखिए, कभी भी 5% से ज़्यादा नहीं जाना है इनिशल स्टेज में, बहुत कन्विक्षन हो जाये तो मैक्समाम 10%, उससे आगे बढ़ना ही नहीं है, उसके आगे नहीं बढ़ना है, बड़े विड़े स्टोरी पढ़िए लोगों की, मजा आएगा लेकिन आपको खुद के बारे में सोचना है कि भाई मेरे पास 5, 7, 10, 20 लाग बचे हुए हैं, हमें इसको इनिवेस्ट करके आगे बढ़ना है, घर के भी खर्च कभी होंगे, उसको भी देखने हैं, कुछ इमर्जेंसी फंड है, वो भी देखने हैं, आपके पास बहुत सार इसको मिंटेन भी करना है, अगर आपका ज़्यादा है, तो उसको कम करने का प्रियतन कीजिए, ये भी आप ध्यान रखिए, उसके साथ गोल्ड बगर हम इन्वेस्ट करते हैं, तो बहुत सारे गोल्ड के सोवरिजन गोल्ड फंड आते हैं, सब आते हैं, गौर्मेंट को उ बहुत सारी चीजें, ये आप के उपर है कि आप कैसे करोगे, अब प्राइज के साथ डिसकाउंट करने का क्या तरीका है, बहुत से तरीका है, मैं एक सिंपल तरीका है, थोड़ा साथ परहावी देता हूं, आईए, जैसे माल लिए कि निफ्टी वी, अभी चल रही है 239 की कितनी की चल रही है निफ्टी वी, 239 की, और मुझे निफ्टी वी को अगर खड़ीदना हो, माल लो कि मैं निफ्टी वी को खड़ीदूंगा भाई, 239 नहीं मुझे 200 पे खड़ीदना है, अगर आपका ये माइंडसेट है कि मुझे 239 नहीं, 200 पे खड़ीदना है, लेकिन अब दिक्कत ही हाई है कि 200 आएगी कि नहीं आएगी यह वाली बाद तो वहां पे हम लोग क्या करते हैं simple एक P को sale करते हैं P sale जिसको बोलते हैं कि हम P को sale करते हैं तो P को जब sale करेंगे तो वहां पे यह चीज का ध्यान रखेंगे कि 239 क्या तो लॉट साइज के बरावर होनी चाहिए तो लॉट साइज अभी कितना है निफ्टी का मालों निफ्टी के स्पॉर्ट अभी चल रही है एकीस हजार आठ सो और एकीस हजार आठ सो मुल्टिपलाई 50 तो टोटल कितने के हो गए चुलो मैं आपको बताता हूं दस लाख नब्बेहजार रुपे के कितने हो गए 10.9 लाख के हो गए मतलब 10.9 लाख की वैल्यू के अभी के बरतमान में अगर मां खड़ी दू तो 239 तो इतनी वैल्यू के हमें यह लेनी पड़ेगी तो हमें यह देखना है कि 200 पे लेना है निफ्टी के इसको तो हमारा क् होना चाहिए कि इसको उतना ही अनुपाद में हमें माइनस करना है कि भाई कहां तक निफ्टी जाएगी तो हमें मान कर चल रहे हैं कि निफ्टी चलो यह P को सेल करते हैं अब क्या होगा कि अगर मार्च तक उनीस आठ्सो निफ्टी नहीं आई तो पी हमारा जीरो हो जाएगा और यह जीरो हो जाएगा तो पैसा हमें मिल जाएगा और हम तब तक करते रहेंगे जब तक कि हमारा यह लेबल ना आ जाए तो इसका सिंपल सा पांसो पचास पे तो आप क्या करो पांसो साथ सतर वाली जो भी पूट ऑप्सन उसको सेल करते रहो तब तक करेंगे जब तक कि आपको पैसा देगा तो बहुत से इन्वेस्टर एक काम करते रहते हैं जिसको बोलते हैं कि बारगेन करना प्राइज के साथ आप लोग यह भी कर सकते हैं तो ऐसी पाजार में असंख्या चीज़े जो किया जा सकता है एक नहीं है बहुत सारी चीज़े इसलिए मैंने कहा कि ब और या बना बाजार में बहुत मुश्किल है और बहुत आशान है चुनाओं किसका करते हुए आपको देखना है मैं इस बहुत आसान सब्द का यूज़ कर रहा हूं बाजार के बारे में क्या ये सही है तो मैं इसको बताना चाहूंगा कि 4000 से ज़्यादा लोगों ने जो गोट दिया है कि सर आई एम प्रॉफिटेवल क्या कोई जादू की छरी हमने चला दे थी 7-8 महिने में कुछ ऐसा किया कुछ भी नहीं किया था इस बाजार से फाइट कैसे करना है इंटेलिजेंट इंवेस्टर से लरना कैसे है आप उस तरीका पर चले वो और आज आप प्रॉफिटेवल कमें डालना है कि हां सराइं प्रॉफिटेवल इतनी परसेंट आरवाई लिया है आप लोग का नाम फिच्कल क्लास में आएगा जो कि free of cost होती है और महीने में मैं एक बार पढ़ाता हूं मैं प्रियास करूंगा कि आप लोग का प्यार इतना है कि मैं दो बार उसको अरेंज करूं आने वाले वाक्त में मैं एक कोसिस करता हूं कि मैं उसमें करूं और आये हो नए आसा है कि उन्होंने मुझसे कुछ न कुछ सीखा ही होगा और मैं वहां निश्वार्थ देने का प्रियास करता हूं क्योंकि स्वार्थ के तो अपनी परिवास करता हूं कि कुछ तो भला हो कुछ तो लोग हो और आज सर इतने लोग profitable है मेरी बहुत बड़ी बा सकते हो जैसे मालों आपके पास कैपिटल कम आप इसमें बीटीएस्टी बास्केट भी कर सकते हो आपके पास एक लाख रूपिय नहीं है और आप चाहते हो कि सर मैं सौटर्म वाला ट्रेडर हूं मैं चाह भी लूँ तो होल्ड नहीं कर पाता हूं मेरे लेने के बाद आएगी नहीं परसों आएगी तो एक लाख है तो पचाहजार के लिए अगले दिन बेचे पचाहजार मेरे पास एक्ष्टा है ना फिर कल लेने के लिए एक लाग का ले लेंगे तो कल हमारे पैसा आए गई नहीं तो पूरे मन्त में तो हम 10-12 दिनी ट्रेड कर पाएंगे तो रेगुलर करना है तो उस केस में आपको 50% केप्टल यूज कर पाऊगे यह ध्यान रख लेगा बीटीएसटी में तो यह सब चीजें आप करो उसमें पैसा बन जाता इससे देखिए न कुस दिन पहले हमने बीटीएसटी एक फ्यूचर का था बास्केट फ्यूचर की थ करते हो पैसा बनता है क выз वाजार में हर जगह पर आपको presents सिक्यों सिक्षें सिद्ट कर जाते हो तो आपको या तो वहान-पर प्रॉफिट हो या वहां-पर लॉष अब आप में सकते हो मैं कौस्ट पर निकल गया तो निक्लोगे तो बुरोक्रिस दिन पह्नें कि तो यह तो आपको प्रमREE अगर हमारी सरिए इस बात कि हो कि यह वार नहीं देंगे बाजार भर को प्रोकेंगे और यह सवाबा बाजार मंजभूर हो यह आपको प्रफिट देने के लिए वो देखे का यह सामने वाला intelligent है यह तो सिर्फ loss पे focus करता है तो profit के बारे इंग सोचता ही नहीं है profit बाजार का काम है देना बाजार चुनाव करता है कि किसे कितना देना है हमारा काम हमारी loss को बचाना है जो हमारे अधिकार छेतर में है हम उसे ही देखेंगे हम अपने धिकार चेतर से बाहर नहीं निकल सकते हैं बाजार में तो loss पे focus करेंगे basket क्या कहता है loss को minimize करता है loss को diversify करता है loss को कई हिस्सों में बाट देता है कुछ stock उपर जा रहे हैं 4% कोई 2% नीचे जा रहा है कोई 5% उपर है कि 4% नीचे है कुल मिलाकर क्या profit हो आप देखो एक long term basket हमने करें nine month का update किया है उसका result आपके सामने है दस दिन पहले की ही तो बात है आप उसको देख लेजे live और ऐसे कितनी live आपने देखा होगा तो इस बात को समझे कि आपको मैं आज की video बनाने का मूल मकसद यही है कि जागो आज भी भागने का वक्त नहीं है हाइट करो सामने इस business को start करो और जीतो याद रखेगा you can you will मैं यहां को मुट्वेसर स्पिच देने नहीं आया हूं मैं आपको यहां बस यही बताने आया हूं कि भाई करने का तरीका यह है और तुम कर सकते हो लेकिन तुम जो कर रहे हो अभी तक यह उज्छाल कुदवाले जंपिंग बेवी वाली आदत है उसे बदलो मैंने पहले भी कहा है कि बजार या तो बुल को पैसा देती है बजार चुलबुल को पैसा कभी नहीं देती तो डिसाइड आपको करनी है न आप अपनी लाइफ को चेंज करो न आपके पास पैसा कम है लाख रुपया आप रिटर्न लाख के अनुसार ही मांगो बाजार से आप ले के आओगे बीस अजार और चाहोगे कि इस ओप्सम में डाला हमको अगले दिन बीस अजार चाहिए हो किसने रोका है किस ने रोका है बात बात अप बताओ नुद बाउल पर लगाओ चौकट बाकी आपके पास पैसा बरा हो जाए, आप option selling कर लो, कुछ भी कर लो, कोई दिक्कत में, उसके साथ, अगर आप option के buyer हो, और आप कहते हो, sir, आप कितना भी basket basket कह दो, कैस मैं करने वाला नहीं हूँ, मैं option का कीरा था हूँ, और रहूंगा, और भी buying ही करूंगा, loss लगती है, तो लग इसकी premium easily नहीं गले, यह तो control कर सकते हो, ना, उसमें बहुत सारे hedging है, adopt कर लो, पहले naked जाओ, देखे कि 10-20 point loss तो hedging में इंटर कर जाओ, यह आपका support टूट जाए, resistance टूट जाए, hedging में इंटर कर जाओ, इतना तो कर सकते हो, lot of, उसमें आप adjustment कर सकते हो, बीना डरे हुए, को रोक नहीं सकता है आपको, लेकिन आपको यह जो बुखार लगा है, कि हम weekly में जाएंगे, मैं नहीं कुछ कर सकता है, तो आपको इत्वा उतारना करेगा, ठाई दिन, तीन दिन में सब बुखार भी उतर जाते हैं, इसको उतारिए, आप long term option के और बढ़िए ना, जैसे basket काम करता है, long term option भी आपके लिए ऐसे ही काम करेगी, लेकिन पहले basket में पैसा बनाओ कि ताकि एक side से आए, और उसके बाब उधर जाओ, long term option को आप अपनी portfolio को hedge करने के लिए भी यूज कर सकते हैं, जैसे बाजार अभी top पे खरा है, ऐसा हम लोगों को लग रहा है top, हो सकता 24,000 पे top हो जाए, कौन जानता है, अभी जब तक confirmation ना हो एक बेमानी बात है, तो आप portfolio को hedging करने के लिए भी long term option का यूज कर सकते हो, ज ऐसे असान के चीजे हैं, जो आपको सीखनी चाहिए, जानना चाहिए, लेकिन उस सुरुवात करने से पहले, बास्केट करो, और एक साल है आपके पास, इस एक साल बास्केट करने के बाद, पुझे रिपोर्ट काट देजिए, कि हाँ सर, अब मैं इस स्थिती में हूँ, प पता लगे कि यह बाजार में ऐसा कौन पंटर है, जो आप लोगों को बास्केट करने के बाद, लॉस करवाता है, हम देखना चाहेंगे, नहीं होगा साल, असान नहीं है, बहुत मुश्किल है, अब आपको चार्ट रिडिंग भी नहीं आते है, तब तो थोरा सा गलत बात ह पहले से पहले बेसिक चार्ट रिडिंग आनी चाहिए, उसके बाद इसमें इंटर के लिए, आपको तकलीफ नहीं हो कि बहुत लोगों को चार्ट करते हैं सारे स्टॉक सेलेक्शन, तो मैं सिंपल लाइन में कहता हूँ, चार्ट रिडिंग, हमारे एक स्टुडेंट है, उ बीस लाग के कैप्टल थी, उसको प्लेज कर दिया, पंद्रह लाग उन्होंने लिया रहे है, अच्छी बात है, आप किसी भी फिल्ड में, अपने फिल्ड का खिलारी तो बनो, सिंपल साथ, सब्द कहीं मतलब है, आप अपने फिल्ड का खिलारी बनो, जी भर के खेलो, पता चल जाएगा क्या होता है बाजार में, तो जो भी 2024 में आप लोग हो, बासकेट से स्टार्ट करेंगे, बाकी जो चीजे कर रहे हैं, उसको थोड़ा छोड़िए, सीखने लाइफ में जो बुरा वक्त हमें सिखा देता है, वैसा हमें कोई नहीं सिखा पाता है, कोई बुक्स नहीं सिखा पाता है, वैसे ही इस बाजार में जो लॉस आपको सिखा देगा, वो आपको कोई नहीं सिखा सकता है, तो आपको खुद की लॉस से सिखना है और दूसरे की लॉस से सिखें और प्रयास करना है कि दूसरे की लॉस से हम ज़्यादा सीखें क्योंकि खुद के लॉस से सिखने जाओगे तो पैसा कम पर जाएगा उम्र कम पर जाए तो यह भी प्रयास करें बाकि किताबों की जो चीजे हैं, वो किताबों में HIV रह जाती है, और दूसरों को बताने जर ने के लिए होती है सच बacy बात तो यह है कि वो दूसरों को ग्यान देने के लिए है लेकिन जब करने जाओगे तो वहाँ पे जो आपने अपनी लॉस से सीखा है या किसी की लॉस से सीखा हुआ ही आपके काम आज आप बास्केट करते हो आप प्रॉफिटेवल हो चार-चार हजार लोग प्रॉफिटेवल हो गए कोई मैं जादू ही छड़ी तो नहीं दिया था हमारी लॉस की जो एक्स्प्रियंस थी हमने आपसे डिसकस किया आपने उसको स्रीशली लिया आप करने के लिए आगे आए आपने पैसा बनाया आज मैं पैसा किसी से लिने तुम नहीं जा रहा आप प्रॉफिटेवल हो आप आगे बढ़ रहे हो मुझे खुशी सबात की मि मैं भी हूँ इस लाइन में मैं भी कमा रहा हूं मैं भी अपने पडिवार वालों को बताता हूं और मुझे प्राउड करते हैं मैं अपने दोस्तों को बताता हूं वह दूपैसे मेरे कारण कमा लेते हैं यह दिन आने वालता है तरीका यही है और सब को जो भी आपके मित्र सहीत यही मक्सद था कि आप लोगों को प्रेडित करूं आप लोगों को बताऊं अब भी वक्त है जो लोग भी बाजार में लॉस कर रहे हो रुख जाओ थोरे दिन रुख जाओ मैं ज़्यादा दिन नहीं करा साथ-ाठ में इस साथ-ाठ में मैं अपने आपको आजमातो लो आज तक आपने इतना कुछ आजमाया है तो एक आजमाने में क्या जाता है आप देखो कि बहुत बड़ी चेंज हो रहे हैं और रही बात रिटर्ण की तो मैंने पहले भी कहा है कि जो रिटर्ण इसमें मिलेगा चाहे कोई भी ट्रेडर ट्रेडिंग करता हो इससे ज़्यादा रिटर्ण प्राप्त करने मुझे कठिनाई होगी यदि यकिन नहीं हो तो दो अकाउंट अपने पास रख लो एक में बास्केट की ट्रेड करो एक में आपको जो ट्रेड करना है कर लो और आपकर 6 मंथ जाकर रिजल्ट देख लो समझमी आ जाएगा कि क्या खो या क्या पाया ट्राइ तो करें सकते हैं ना तो इस चीज को समझिए और किजिए और इन्वेस्टिंग करनी है तो वैसे स्टॉक की तलास किजिए इसका बिजनस मॉडल अच्छा हो जिसका फ्यूचर ग्रोथ अच्छा हो जो अभी नोन नहीं हो करता हूं कि सल्मान घान प्रहूंनी सुन अभी में जो पैसा लगाता है ज़ो आज लगाएगा वह ज्यादा कर लाएगा आपको सुन में सल्मान चालेगा बिजनस पढहुंच किसी भी यह लेते होत चोटा है चलेगा बिजनस छोटा नहीं होना चाहिए इस बात को जरूर ध्यान रखिए खोई चोटी क्मपणियां माल लिजी कि मार्केट केप पचांस करोड की है और उसको ऑजरो मिल गया सो करोर का या पचांस करोर का आपको जाक जाना है कानखरे हो जाने चाहिए कि वही 50 करोड के कंपनी को मार्केटक है और पाचास करोड सेल्स बढ़ रही है प्रॉपिट भी बढ़ रही है बट उसका प्राइज नहीं बढ़ रहा है रुका हुए है देखना एक उसको अराम से और माउकाघ देखकर चौका लगाने क्योंकि ऊक बढ़ रहा है उसको प्राइज को बढ़ना पढ़ेगा कितने दिन अपने आपको बचायेगा देखाना हाया तो इन सब झीजों प Adventкиya है में अब यह स्टॉक लिया लेते ही उपर भागे लेते ही नहीं भागा ना तो उसको बेच के दूसरे पर कुद जाएंगे और दूसरे से फिर वहां चले जाएंगो इस्तिती हो गई हम लोग की स्कूल में बैठा हुआ इस्टूडेंट के तरह कहानी जानते हैं क्या है और इस लंब वीडियो हो जाएगी देखिए आतो ऐसे फंजन वरी एंज्वाई कीजिए पिछले बेंच पे एक स्टूडेंट बैठा हुआ था टॉफी बाटना सुरू किया टीचर ने पहले बेंच वाले को दिया एक नंबर को दो नंबर को तो देखा उसने कि कटोरे में टॉफी तो बड़ा कम है हम तक आते आते तो मैडम का टॉफी खतम हो जाएगा उसने क्य बाट दिये तो उसे लगा कि अच्छा लास्ट में हो गया है तो अब इस सेकेंड पर आएंगी मैं यहीं बैठे रहता हूं क्योंकि मैडम फर्स्ट पर लिए है तो अब लास्ट में शुरुआत की तो आप सेकेंड आएंगी तेकिन हुने क्या किया कि लास्ट पर करके और फिर उसके जश्ट बगल वाले बेंच पर बाटना सुरू कर दिये उस लिए अच्छा आप जश्ट बगल पर बाट रहे है तो फिर से मैं उसके बगल में चला जाओंगा तो मुझे टॉपी मिलेगा वो फिर से बगल में चला गया मैडम करना नहीं अब इसेकेंड वाले ब तो हम क्या कहते हैं मैं जब स्टॉक लेता हूं तो चलता नहीं जैसे बेचता हूं अगले दिन दस प्रसेंट भागता है चॉकलेट की जगह बदल देते हो आपने साहाब उसी जगह टिके रहो भरोसा रखो अपनी इंवेस्टमेंट पर जंपिंग बेगी पैसा थोरे बनाए उस्प्राइब कि घबराना नहीं है जो डाउंट्रेंड को सह लिया पो एक अच्छा इंवेस्टर बन गया जिसने पैनिक को देख लिया बाजार में बुल मार्केट में तो हरको इंवेस्टर होता है एक अच्छे इंवेस्टर की पचांथ कि अच्छे इंवेस्टर को जर्म देता है और बुडे को बाहर कर आ से तो आपको समझना है कि व्ल मार्केट अभी चलरा है हरको मेसा बना रहा है ठ maturity मार्केटिंग होन कि जो आज कहते हैं कि मैं लाउंग टर्म इंवेस्टर हूं कि पॉक्फोलियों परसेंट डाउन होगा कहेंगे what to do what to do तब पता लगेगा ना कि आप कितने जंपिंग बेगी यह सब चीजों को समझ यह कोई बुक्स नहीं आपको समझाने वाला है यह मार्केट की पाट साला में बैठ के तू तराक करनी परती है कुछ चपेटे परते हैं सीखना परता है त दूसरी चीज मैं बता दूँ देर होगा थोड़ा सा समय लगेगा बट आप जीत जाओ देर लगेगा थोड़ा सा समय लगेगा आप जीत जाओ आपको कोई हरा नहीं सकता है आप अजार में पैसा बना सकते हो लेकिन कैस बास्केट की थू आगे बढ़ो यह रिक्वेस्ट है कर आप मुझे फॉलो करते हो इस चैनल पे हो तो करो 2020 में मेरी बात नहीं सुना एकिस में नहीं सुना बाइस में नहीं सुना तइस में सुना चौविस में सुनो पचीस अच्छा हो जाएगा शबीस अच्छा हो जाएगा बास्केट से स्टार्ट करो और बास्केट को confident feel करोगे अपने आप को सम्टाइम प्राउड होगा कि नहीं मैंने बेहतर कैरियर चुना है मैंने इस मार्केट में आकर कोई गलती नहीं की है यह अपने आप एक खुसी होगा नहीं तो सहम मैंने ऐसे लोगों को देखा है जो जौब कर रहे हैं गौवर्मेंट जौब में हैं वो बिचारे पर 33 लाका लोन चल रहा है 40 लाका इस बाजार ने उनका सब कुछ छिल लिया है वो कहीं पर रो भी नहीं सकते हैं अपनी कश्ट भी नहीं जाकर बता सकते हैं मैं ऐसे लोगों सभी मिलता हूं बुझे बड़ा लगता है कि बजार तो इस प्रकार था और उनकी कोई गलती नहीं है उबरे माशून लोग है उनकी गलती बस यहीं है इधर टिप्स को फॉलो कर लिया उधर प्यमेश्च को फॉलो कर लिया नतीजह क्या है सामने ही रिजल्ट क्योंकि स्टार्टिंग में इंपेभी तो होगा ही ने सामने वाला उसको मुना करना स्थे ऑफ होगा बचों को पैर नहीं चलाओ तो क्या नहीं चलाएगा बना करना है और वेन उत्रों करने को अधार पास सर्वाट तुम्हें क्या कर सकता है मैं तो आपको बता ही सकता हuição और यह नहीं करो यह करो यह मेरे लिए कामर करें तो इसको देखिया कि मुझे लगता है कि सब कुश ठीव हो जाएगा काफी बातें कर लिए अगर बातें करते रह गए तो बहुत बातें हो जाएंगे, थोड़ा सा बाजार पे हम लोग आ जाते हैं, बाजार में देखिए कि बाजार अभी कहीं से भी गिरावट नहीं दिख रही है, सीधा हम ए विवाप का यूज करेंगे, बाटम पे लगाएंगे, बाजार में ए अरिया आपका सपोर्ट के अर करेगा, और 20 SM अगर उपर आता है, तो पले हम 20 SM को देख लेंगे, इसको बाद में देखिए, क्लियर है, तो यही है बाजार का सार, और कुछ भी नहीं है, हिट यहां कम होता हुआ नजर दिख रहा है, वाइसा भी अर्ली केंडिल की फोर्मेशन है, तो जब जब यार्ली क की रूप में काम करेंगे हम लोग, क्योंकि वो हमारा एक बाइंग जोन होगा, एक फोट्फोलियो बनाने के लिए, या एक अच्छी बास्केट बनाने के लिए, यह एक अच्छा फ्यूचर की बास्केट बनाने के लिए, वो हमारा ले एक बाइंग जोन की तरह काम करेगा क्लियर है तो उसको माइन में रख लिए फिलाल यही है जो भी है अपने पास बहुत कुछ नहीं है बाजार में बाजार उपर की हो रही है कोई नीचे की और गिरावट अभी दिखने रही है कि कोई बहुत बड़ी गिरावट कर देगी उसका लॉजिक क्या है कि आप मंतली ट होगी तो एक आदो के लिए नहीं होती है उसको और मुझ बड़ा होना चाहिए ठीक है तो इसको देखिएगा कही ने कहीं इसके आज-पास मिलता है इसके लोग के पॉइंट के आज-पास तो आप एक डिटेश्ट की तरह काम कर सकता है और अभी तो कोई नीचे की संभाव तो देख रहे हैं पीवेट का एरिया मैंने कोई डिफाइन नहीं किया है आप यहां पर आईए यह वाला एरिया जो 23408 का है है तो यही एक सामने रिजिस्टेंस दिख रहा है नहीं तो बीच में और को रिजिस्टेंस अपने को दिखने रहा है तो अगर इसको क्लोज करके कर जाता है तो फिर इधर की और जर्नी स्टार्ट कर सकता है उसकेस में डर लगे तो लेवल टू हेजिंग कर लेंगे लॉंटर्म बाले में मार्च की हम सी की और देखते हैं और जुन की पी की और देखेंगे कोई बैंग रेक्मेंडरेशन नहीं है आप अपने सरसे चेक कर में यह कर रहा हूं कि यह हो सकता है बाकि लोग खुद से देखिये उसलाली जिससे देखना ही जैसे देखना है रखर फियूचर में भी 99 परकलतDY कर चुके हैं पास्ट में भी कर चुके सबस्क्राइब और अपनी लॉस से सीखो, दूसरे की लॉस से सीखो, किताबों में सीखने का वक्त नहीं रहाएं, ये किताबें तो बच्पन के किताबें हैं, जो हम 10 तक इंटर तक पढ़ें, अब तो उनके बुक्स के टाइटल का नाम भी नहीं पता है, जिबन में वही है कि लॉस से सीख लिए उन जो सिखा देगा, रोगों कोई ने सिखा थ्म दूसरे के लॉस सीख सिखा देगा, यहीं चीज़े हो प्रेयास करते रहें, एक दिन टाइम आयेगा, जो आपका होगा, और बास्केट कीर बढ़िए बास्केट से बढ़ेंगे तो टाइम आएगा, सब का टाइम आ और मुझे लगता है कि 2024 में बहुत लोगों का दौर आना है आज 4000 लोगों ने कहा है कल को हो सकता है 10,000 लोगों तक जाए और एक कारवा बने और मैंने जो प्रयास किया था 2020 से कि बदलाव आए और मैंने देखा कि ट्रेडिंग कम्यूनिटी में बदलाव एक आना सुरू हुआ है कुछ लोग ही सही मुठी भर लोग ही सही लेकिन कम से कम आज आपने आपको प्रॉफिटेवल बना रहे हैं तो मुझे कहीं कहीं लगता है कि चलो जो वक्त मैंने खोया साइध उनका वक्त बच जाए बस यही प्रयास है और इसी प्रयास के साथ में और प्रयास करता रहूंगा भविस्ते में भी कोसिस करूंगा कि आप लोग चागें मार्किट से न भागें कुछ कर दिखाएं आप यहां सपना बनाने आए हैं और सपने को बनाईए सपने को जी लीजिए और घरवालों को भी सपने बनाईए लेकिन आपने आपको बचाईए यहां पैसा बचाना ही पैसा कमाना है बजार का रूल है जो टिक गया समझो वो बिक गया इसी के साथ सेवा समाप्त करते हैं और फिर मिलेंगे जल्दी हैं तब तक अपने आपको चेंज क सता लगे कि कितने लोग आप लोग हो और मैं उनको आने वाले वक्त में फिचकर क्लास वगारा में जगह दूँ प्रीटी से कि आपने इतनी महनत की और आप यहां तक पहुंचे हो तो आपको और आगे बढ़ने का पूरा दिकार हैं मैं आपको और आगे बढाने का प्रया 24 में बताइए कि हमारा पैसा कैसे लोगे हम तो बास्केट करें है ना ओके थैंक्यू धन्यवाद